अखिलेश यादव ने अपने संबोधन में जिन्ना शब्द का इस्तेमाल किया।
मुख्यमंत्री तय नहीं है, मौर्य मुख्यमंत्री होगा कि योगी आदित्यनाथ होगा, अभी तो उनकी चेहरा नहीं तय है।
आपने कहा जिन्ना का सहारा वो ले रहे हैं, लेकिन आप अपने संबोधन में फिर जिन्ना का जिक्र क्यों कर रहे हैं?
ये जिन्ना की सोच के साथ ही आगे बढ़ रहे हैं। ये फिर से दंगे की राजनीति वही करना चाहते हैं।
पहला प्रदेश का मुख्यमंत्री बनते ही 45 मुकदमे अपने ऊपर जो लगे थे गंभीर धाराओं में, वो पहले अपने उन्होंने वापस लिए और वो गुंडागर्दी में बात करते हैं।
Kanpur में सड़कों का जो जाल है उसे बिछाया गया, तो ये लोग कहते हैं कि वो जाल दरअसल मकड़ जाल बन चुका है।
माननीय नरेंद्र मोदी जी और ये योगी आदित्यनाथ के जेवर एयरपोर्ट कभी ये बेचेंगे।
प्रवचन पर नहीं वचन पर काम करेंगे कि हम क्या कुछ करने जा रहे हैं जनता के सामने।
तो प्रियंका जी ने जब से कमान संभाला है uttar pradesh में, एक भूचाल सा आ गया है।
राहुल गांधी ने जब संभाली थी तब नहीं आया था।
जो अभी नरेंद्र मोदी जी ने स्किल योजना जो चलाई थी वो पूरी तरह फेल हो गई। वो बहुत अच्छी योजना थी, उस पर चलना चाहिए। होता क्या है, पैसा नहीं डाला जाता है। जब वो पैसा ही नहीं लगाया जाएगा, वो पैसा स्विस बैंक में भेज दिया जाएगा, कोई योजना नहीं चलेगी।
अगर हमने दिल्ली में करके दिखा दिया तो आप विश्वास रखिए हम uttar pradesh में भी कर सकते हैं।
सब काम जब आप ही ने किया है तो जनता ने फिर आपको फेल क्यों किया? नमस्कार, News World India के खास कार्यक्रम Mahaul Garam Hai में आपका स्वागत है। आज हम गंगा के किनारे बसे Kanpur में मौजूद हैं। पश्चिमी uttar pradesh से होता हुआ Mahaul Garam Hai का काफिला अब अवध क्षेत्र को पार करता हुआ पूर्वांचल की ओर जब बढ़ रहा है, तब हम Kanpur में मौजूद हैं। दरअसल एक त्योहार चल रहा है, ये सियासत का त्योहार है, जहां पर जब मतपेटियां खुलेंगी तब इस त्योहार का समापन होगा। अब लड़ाई है और लड़ाई है पार्टियों के बीच। एक तरफ सत्ता पक्ष के लोग हैं तो दूसरी तरफ विपक्ष हैं, और इनसे सवाल करने के लिए जनता मौजूद है। दर्शकों, जब चुनाव होते हैं तो कई दफा देखा जाता है कि सवालों का जो सिलसिला है वो शुरू होता है और इसके साथ ही साथ नेताओं के पास जवाब देने का वक्त भी होता है। ऐसे में आज हमारे साथ Kanpur की सम्मानित जनता मौजूद है। एक बार जोरदार तालियां हो जाएं Kanpur की जनता के लिए। और इसके साथ साथ अब हम यहां पर जवाब तलब करेंगे कि आखिर पांच सालों में सत्ता में बैठे जो लोग हैं उन्होंने क्या कुछ किया है Kanpur के लिए, और जो विपक्ष के लोग हैं वो क्या कुछ करना चाहते हैं Kanpur के लिए। तो सबसे पहले मैं आपका तारुफ करा देता हूं, आपका परिचय करा देता हूं। हमारे साथ जो आज तमाम मेहमान मौजूद रहेंगे, सबसे पहले कुंवर बासित अली साहब हैं, बीजेपी से हैं, प्रदेश अध्यक्ष हैं अल्पसंख्यक मोर्चा का। आपका बहुत बहुत स्वागत है कार्यक्रम में। एक बार जोरदार तालियां हो जाए बासित अली जी के लिए। इसके साथ ही हमारे साथ विजय मतौलिया साहब मौजूद हैं, कांग्रेस से हैं आप, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है कार्यक्रम में। एक बार जोरदार तालियों के साथ स्वागत किया जाए। इसके साथ ही साथ मोइन खान जी हमारे साथ मौजूद हैं, सपा से हैं आप, आपका भी जोरदार तालियों के साथ स्वागत किया जाए। इसके साथ ही साथ सोम भारत पाल जी हमारे साथ मौजूद हैं, आम आदमी पार्टी से, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है कार्यक्रम में। जोरदार तालियां हो जाए एक बार। सबसे पहला सवाल सत्ता में जो आसीन है उन्हीं से होगा। सबसे पहले ये बताइए, जवाब तलब करिए कि आपने पांच सालों में, लगभग लगभग जो पांच साल पूरे हुए हैं आपके, उन पांच सालों में आपने क्या कुछ कर दिखाया है, पूरी डायरी बताइएगा।
इन पाँच सालों के अंदर जो एक पूर्वांचल, अभी शुरुआत क्योंकि पूर्वांचल की हुई है, तो पूर्वांचल एक्सप्रेस जो 341 किलोमीटर लंबा है उसका हुआ। इसके अलावा दो जो पश्चिम uttar pradesh के अंदर जो एक्सप्रेसवे है वो हुआ। सड़कों पे तमाम जितना काम कभी नहीं हुआ।
नहीं, मेगा प्रोजेक्ट्स पे आएंगे, बिल्कुल आएंगे। मिर्जापुर का जो मुद्दा है वो भी है, लेकिन कानपुर के लिए क्या कुछ किया गया?
कानपुर, असल में कानपुर का मैं नहीं हूँ, मैं तो आज एक प्रोग्राम में आया था तो पूरे प्रदेश की बात अगर मैं करूँ तो वो ठीक रहेगा, क्योंकि डीपली जानकारी मुझे कानपुर की नहीं है।
ठीक है, ठीक है। तो प्रदेश स्तर पर बताइए कि चलिए प्रदेश स्तर पर आप बात रखिए कि बीजेपी ने वो कौन सा काम किया है जिसका प्रभाव आपको लगता है कि कानपुर पर भी देखने को मिलेगा और कानपुर की जनता एक बार फिर आपको जो सत्ता की चाबी है वो सौंपेगी।
इस बार uttar pradesh के अंदर कोई दंगा नहीं हुआ। uttar pradesh के अंदर कानून की जो व्यवस्था है, जो पुलिसिंग है, वो अपने आप में सर्वोत्तम है और सुरक्षा का माहौल है। जो कारोबार हैं वो लोगों के अच्छे से चले हैं। इसके अलावा जो सड़कों का जाल बिछा है, एयर कनेक्टिविटी बढ़ी है और तमाम जो लाभार्थी हैं सरकार के, चाहे वो राशन रहा हो, कोरोना वैक्सीनेशन रहा हो, या फिर आप जो गरीब उत्थान के लिए योजनाएं हैं, स्कॉलरशिप्स रही हों, तब में सरकार ने
आपने सबसे पहले कहा कि दंगा नहीं हुआ। दरअसल तो हम जब समाजवादी पार्टी के लोगों से बातचीत करते हैं कि आपकी सरकार में दंगे हुए हैं, ऐसा बीजेपी वाले आरोप लगाते हैं, हमारी सरकार में एक भी दंगा नहीं हुआ, तो वो कहते हैं कि दरअसल दंगा तो यही करते थे, हम थोड़ी ना करते थे, दंगा तो यही करते थे। आपने दूसरा कहा कि कानपुर में सड़कों का जो जाल है उसे बिछाया गया, तो ये लोग कहते हैं कि वो जाल दरअसल मकड़ जाल बन चुका है, भीड़ भाड़ जो ट्रैफिक है उससे आज भी निजात नहीं मिली है। तो ऐसे में तीसरा आपने ती, तीसरी बात कही, तीसरा पॉइंट ये था आपका कि जो लाभार्थी हैं जिनको योजनाओं का लाभ मिला, तो ऐसे में लोगों से जब बात करते हैं तो वो कहते हैं कि सिलेंडर तो दिया लेकिन उसको भरवाएं कैसे, बहुत महंगा कर दिया। इसके साथ ही लोग कहते हैं कि चलिए आप सड़क की बात करते हैं, लेकिन सड़क पर चले किस वाहन से, पेट्रोल डीजल के दाम कहाँ हैं, आसमान छू रहे हैं, तो ये सब भी तो समस्याएं हैं।
अभी सरकार ने पेट्रोल डीजल पर अपना टैक्स कम किया है, सड़कें बनी हैं, जो 80 करोड़ लाभार्थी राशन से हैं, उज्ज्वला योजना के अंदर 12 करोड़ हैं। इसी तरह से तमाम क्षेत्रों के अंदर लाभार्थी हैं। असल में विपक्ष का काम है भ्रम फैलाना, वो अपना काम कर रहे हैं, हम अपना काम कर रहे हैं।
ठीक है, विपक्ष का काम है भ्रम फैलाना। आप सपा में हैं और सपा जो है सबसे मुख्य फोकस में नजर आ रही है इस बार। दो ही विंडो खुली हुई है इस बार, जनता दो ही विंडो दरअसल बनाई जा रही है, एक तरफ बीजेपी है तो दूसरी तरफ एसपी है, और एसपी के साथ अलायंस बहुत पार्टियां कर रही हैं। वो कह रहे हैं कि आप भ्रम फैलाते हैं, बस आपका एक यही काम है।
देखिए, ये झूठ का पुलिंदा भारतीय जनता पार्टी है, जो मोदी ने, योगी ने देश और प्रदेश की जनता को सपने दिखाए थे, उस सपने पे बिल्कुल ये फिट नहीं बैठे। आज देश और प्रदेश की जनता त्राहिमाम त्राहिमाम कर रही है। छात्र, नौजवान, किसान, मजदूर सब बिल्कुल बर्फ की सिल्ली पे लगा दिया है। ये झूठ का पुलिंदा है। आज भारतीय जनता पार्टी का सुपड़ा uttar pradesh में साफ हो गया है। कल जेवर एयरपोर्ट का जो उद्घाटन उन्होंने किया, आज एयरपोर्ट बेच रहे हैं अडानी को।
आज और उसके बाद अब ये तिथि बताएंगे माननीय नरेंद्र मोदी जी और ये योगी आदित्यनाथ के जेवर एयरपोर्ट कभी ये बेचेंगे। इनसे मैं माननीय जो अब भारतीय जनता पार्टी के हमारे सम्मानित व्यक्ति बैठे हुए हैं, मैं इनसे पूछना चाहता हूं कि आज प्रदेश में जिस तरीके का माहौल है, आज किसानों के ऊपर मंत्री का बेटा ट्रैक्टर चढ़ाता है और आज उस नरेंद्र मोदी के साथ मंच साझा करता है, आज प्रदेश का किसान कैसे माफ करेगा? आज मजदूर जो कोरोना काल में इतना मारा गया, गंगा में लाशें तैर रही थी, बालू से डेड बॉडीज को बांटा जा रहा था, जनता सवाल पूछ रही है। आज जीएसटी के नाम पे व्यापारी परेशान है, व्यापारी आत्महत्या कर रहा है, देश की अर्थव्यवस्था बिल्कुल चौपट हो चुकी है। भारतीय जनता पार्टी के जो सम्मानित व्यक्ति बैठे हैं, मैं इनके माध्यम से योगी आदित्यनाथ और नरेंद्र मोदी से पूछना चाहता हूं कि जनता जवाब मांग रही है। आज तुम दहशत में आकर के सरकार के समय पे जो तुम लालीपाप दे रहे हो, जनता तुम्हारे लालीपाप में नहीं आने वाली।
ठीक है, ठीक है। एक चीज और है, आपने खूब मुखर होकर बोला, आपने पूर्वांचल एक्सप्रेसवे की भी बात कर ली, आपने जेवर एयरपोर्ट की भी बात कर ली। अब लोग आपसे भी पूछ रहे हैं, लोग कह रहे हैं कि जब पूर्वांचल एक्सप्रेसवे का लोकार्पण हुआ तो आपने कहा ये तो हमारा है, और अब जब जेवर एयरपोर्ट का शिलान्यास हुआ तब आप क्यों नहीं कहते कि ये भी तो हमने किया था, कहीं ना कहीं तो किया होगा, सपने में ही सही।
देखिए, फिरोजाबाद में एक हम एयरपोर्ट अपनी सरकार में बनाना चाहते थे, लेकिन चूंकि समय ना होने मिल पाया, नहीं बना पाए। वो एक
ठीक है, आप नहीं कर पाए, इन्होंने कर दिखाया।
नहीं, इन्होंने कर नहीं दिखाया। इन्होंने एयरपोर्ट, कई एयरपोर्ट हिंदुस्तान के बेचने के बाद एक जनता को uttar pradesh में इनकी जमीन खिसकती हुई नजर आ रही है, इसलिए जल्दबाजी में इन्होंने कल एयरपोर्ट का फीता काटा है और यह काम इन्होंने जनता को सिर्फ धोखा देने के लिए किया है।
नहीं ठीक है, अगर फीता काटा है तो कहीं ना कहीं इससे लाभ तो होगा ना, आर्थिक व्यवस्थाएं तो दुरुस्त होंगी ना, जेवर के आसपास की जो पश्चिम जो गढ़ है वहां पर व्यवस्थाएं तो दुरुस्त होंगी ना। ये कहते हैं कि आप आज भी उसी फैक्टर पर जी रहे हैं जिस फैक्टर पर आप पहले काम करते थे, वो फैक्टर था एम जे यानी मुस्लिम जाट, तो आप उनको साधने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन ये लोग कह रहे हैं कि हम तो देखो विकास का दिखा रहे हैं, विकास करके दिखा रहे हैं, उस पर हम लोगों को साधेंगे।
विकास के नाम पे जो इन्होंने वादे किए थे जनता से, वो पूरे धोखा धोखा के सिवा कुछ नहीं किया। और ये जो विकास की गंगा बहाई है uttar pradesh में, आज़ादी के बाद से लेके आज तक, माननीय अखिलेश यादव मुख्यमंत्री रहते हुए uttar pradesh में
आप मुख्यमंत्री अखिलेश यादव तो 2012 के बाद बने हैं, उससे पहले आजादी के बाद से आप ही कैसे गंगा बहाते चले आए? इससे पहले तो कांग्रेस बहुत सालों तक रही, बसपा रही चार बार, फिर आप आए 2012 में।
जब जब जब
आप तो एक ही बार अखिलेश यादव जी मुख्यमंत्री बने हैं, लेकिन वो वो विकास की गंगा कैसे बहाते रहे आजादी के बाद से आज तक?
माननीय नेताजी की सरकार रही, माननीय नेता माननीय नेताजी की सरकार में भी विकास के कार्य हुए, किसानों, मजदूरों, छात्रों, नौजवानों के लिए जो माननीय नेताजी की सरकार में विकास कार्य हुए वो किसी से छुपे नहीं है। ये सत्य है कि कांग्रेस पार्टी की भी सरकार थी, उसमें भी विकास कार्य हुए, लेकिन ये जो इन्होंने वादे करके आए थे कि पंद्रह लाख रुपए देंगे, मैं लोगों के अकाउंट में सीधे खाते में पैसे जाएंगे, आज गरीब दलित की बेटियां जिस तरीके से उनकी, उनके साथ बलात्कार हो रहा है और रात में uttar pradesh की पुलिस दो बजे रात में पेट्रोल डाल करके अंत्येष्टि कर दे रही है। जनता सवाल पूछ रही है।
ठीक है, जनता सवाल पूछ रही है, जनता सवाल पूछ रही है। इसके साथ ही साथ हमारे कार्यक्रम की जो परंपरा है दरअसल उसको एक बार हमारे नेताओं के सामने क्लियर कर देता हूं कि प्रवचन पर नहीं वचन पर काम करेंगे कि हम क्या कुछ करने जा रहे हैं जनता के सामने। कांग्रेस की बात करता हूं, कांग्रेस तीन दशक हो गए लगभग लगभग सत्ता का कोई स्वाद वो चख नहीं पा रही है। लोग कह रहे हैं कि बहुत कमजोर हो चुकी है पार्टी, अब कुछ भी कर ले, प्रियंका गांधी कितना भी आगे आगे नजर आए लेकिन होना कुछ नहीं है। आपको लोग कह रहे हैं कि कोई सीरियसली नहीं ले रहा है, तो इसको लेकर आप क्या कुछ कहेंगे?
देखो, प्रियंका जी ने जब से कमान संभाला है uttar pradesh में, एक भूचाल सा आ गया है।
राहुल गांधी ने जब संभाली थी तब नहीं आया था।
नहीं नहीं, तब भी आया था, तब कुछ ऐसे कुछ कारण थे, कोई ऊपर के हाई लेवल में कुछ होगा, कुछ भी हो सकता है। लेकिन जब अभी प्रेजेंट टाइम पे प्रियंका गांधी जी ने जब ये कमान संभाला uttar pradesh का, तो एक भूचाल सा आ गया है। इसमें सारी पार्टियां डरी हुई हैं। जैसे मुख्य बात तो भारतीय जनता पार्टी तो बुरी तरह से डरी हुई है। उनका तो काम ही है भाई, जो कांग्रेस का अगर कोई बड़ा लीडर सामने इनके खिलाफ बोलता है तो या तो उसको ये पाकिस्तानी कहते हैं या तो देशद्रोह के नाम पर उसको बताया जाता है कि ये देशद्रोह इंसान है। तो
नहीं, प्रियंका गांधी जी के लिए ऐसा कब कहा गया? उनके लिए तो कभी नहीं कहा गया जब तक मुझे याद है।
प्रियंका गांधी जी के लिए नहीं कहा मैंने, आपसे मैं प्रियंका गांधी जी की बात नहीं कही है। मैंने कहा कि कांग्रेस का कोई भी बड़ा लीडर अगर इनके खिलाफ आवाज़ उठाता है तो या तो ये ईडी भिजवा देंगे उनके घर पे, ठीक है ना, कुछ ना कुछ ऐसा षड्यंत्र उसके खिलाफ करेंगे कि वो आगे कुछ बोल ही नहीं पाएगा।
ठीक है, लोग कह रहे हैं कि समाजवादी पार्टी के साथ काफी लोग अलायंस करने की कोशिश कर रहे हैं, बातचीत कर रहे हैं, लेकिन आपको ये अपने खेमे में शामिल नहीं कर रहे हैं। जो गठबंधन होने की स्थिति बनती है उसमें आपको इस बार नहीं ले रहे हैं।
देखिए, ये जो है निर्णय हाईकमान का होता है, इसमें हम लोग कुछ नहीं कह सकते हैं, है ना। ये हाईकमान का निर्णय है, किससे साथ अलायंस करना है, किसके साथ नहीं करना है, इस पर हम लोग कुछ बोल नहीं सकते हैं।
आखिरी वक्त पर अगर अलायंस की बात होती है समाजवादी पार्टी के साथ तो कोई समस्या नहीं है।
नहीं, हमें समाजवादी पार्टी से क्या समस्या है? समाजवादी पार्टी ने भाई जब भी समाजवादी पार्टी भी रही तो उन्होंने भी काम किया प्रदेश के लिए। भाई भारतीय जनता पार्टी ही एक ऐसी है जो हिंदू मुस्लिम को लड़ाना आपस में। देखिए अभी चुनाव होने वाला 2022 का, समाजवादी पार्टी सही है, बिल्कुल सही है।
समाजवादी पार्टी ठीक है, ठीक है, तो इनकी सरकार आ जाएगी तो भी आप प्रसन्न हैं?
नहीं, हमें कोई प्रॉब्लम नहीं, सरकार आने में हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। सरकार
ठीक है, आप समाजवादी पार्टी की सरकार आने में आपको कोई समस्या नहीं है?
हमें क्यों समस्या, किस बात की समस्या हमको होगी
ठीक है, तो ये बड़ा दिलचस्प बयान इन्होंने दे दिया कि समाजवादी पार्टी की सरकार आ जाए तो आपको कोई समस्या नहीं, कांग्रेस को कोई समस्या नहीं है समाजवादी पार्टी अगर आ जाती है। मतलब आप पीछे से समर्थन दे रहे हैं, तो आप पीछे से समर्थन दे रहे हैं समाजवादी पार्टी।
भाई? प्रदेश काम करे, जो प्रदेश के लिए, जो प्रदेश, जो प्रदेश के हित के लिए काम करेगा उसके समर्थन में हम रहते हैं हर वक्त, ठीक है। जो प्रदेश के अहित के लिए काम करेगा उसके समर्थन में हम कभी नहीं रहेंगे।
मतलब कांग्रेस जो है छिप कर समाजवादी पार्टी को समर्थन दे रही है।
नहीं, छिप के नहीं, कोई समर्थन वाली बात नहीं है। मैंने कहा समर्थन ना समर्थन वो बात की बात है, वो हाईकमान डिसाइड करती है, वो हम लोग डिसाइड नहीं कर सकते हैं, ठीक है। रही बात समाजवादी,
तो समाजवादी पार्टी का जहां पर मजबूत कैंडिडेट होगा वहां पर फिर अपने कैंडिडेट ने मत उतारिए। आप
ऐसा क्यों करेंगे भाई, जो हाईकमान आदेश करेगा वहाँ।
आप कह रहे हैं इनसे लड़ाई नहीं है आपकी।
हमारी लड़ाई सबसे है, मैंने कहा सारी पार्टियों से हमारी लड़ाई।
नहीं, आपने कहा कि समाजवादी पार्टी से लड़ाई नहीं है आपकी।
मैंने एक बात कही, मैंने आपसे एक बात शुरू में कहा था कि जब से प्रियंका गांधी ने यहाँ पर जो है कमान संभाला है, सारी पार्टियों में एक भूचाल सी आ गई है, सब घबराए हुए हैं कि ऐसा ना हो कि भैया एक अलग तस्वीर बदल जाए। और ये देखिएगा आप सन 2022 में तस्वीर बदलेगा और कांग्रेस पार्टी की सरकार आएगी।
ठीक है, अगर अखिलेश यादव की सरकार आ जाती है तो भी ठीक है।
देखिए, आप व्यक्ति विशेषज्ञ की बात मत कहिए, ठीक है? हमें किसी से कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं अपनी बात कर रहा हूँ, अपनी पार्टी की बात कर रहा हूँ। सन 2022
मतलब आप केवल बीजेपी से लड़ रहे हैं, आपकी सपा से इनसे कोई कंपटीशन नहीं आपका।
देखो, मेरी लड़ाई मेरी लड़ाई किसी से नहीं है, मेरी लड़ाई सबसे है।
मतलब ये अगर अपने दरवाजे खोल देंगे तो आप चले जाएंगे ना अंदर।
नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, कोई दरवाज़ा खोल देगा कोई अंदर चला जाएगा ऐसे। <laughs> ये कोई बात नहीं होती है, कोई दरवाज़ा खोल देगा ऐसे अंदर नहीं चला जाएगा कोई। देखिए मैंने क्या कहा, देखो अलायंस करना या एक दूसरे को मिलना।
ठीक है, चलिए ठहरेंगे और सोचेंगे, फिर बात करेंगे। आम आदमी पार्टी, नई नई पार्टी uttar pradesh में कदम रखा है, इंट्रोडक्टरी फेज में है। लोग कह रहे हैं कि कैसे लड़ेंगे ये सपा से, कैसे लड़ेंगे बसपा से, कैसे लड़ेंगे भाजपा से। आपके तो अभी पार्टी कार्यालयों में नींव खिदनी शुरू हुई है, ईंट लगनी शुरू हुई है। कब पार्टी कार्यालय बनेगा, कब उसमें लोग आएंगे, कब संगठन मजबूत होगा, तब जाके कहीं लड़ने की बात करेंगे। आपको कोई ले ही नहीं रहा, मजाक समझ रहे हैं।
बहुत अच्छा सवाल किया आपने, और यही सवाल 2014 में दिल्ली में किया जा रहा था, और उससे पहले जब आंदोलन चालू हुआ अन्ना जी का, किया जा रहा, सुन लीजिए, जब पार्टी जब पार्टी बन रही थी तब भी कहा जा रहा था कहाँ से ये पैसा लाएंगे, कहाँ से ये कैंडिडेट उतारेंगे, कैसे ये कार्यालय खोलेंगे, लेकिन सब कुछ हुआ।
तो अन्ना आंदोलन की वजह से लोग कहते हैं अन्ना आंदोलन की वजह से इतना टेम्पो मिल गया। हाँ
पहली बार पार्टी लड़ी और 28 सीटें जीती, दूसरी बार में 67 सीटें आई। अब, अब बात आ जाती है, अभी मुझे आपकी एक बात बहुत अच्छी लगी कि आरोप प्रत्यारोप से अच्छा है कि ये बताया जाए कि हम आगे करेंगे क्या। आप यहाँ देख लीजिए कितने नौजवान खड़े हैं। आम आदमी पार्टी कर क्या रही है ये पहली बात समझ लीजिए। आम आदमी पार्टी कर रही है नौजवानों के लिए, महिलाओं के लिए और मरीजों के लिए। होता क्या है,
नहीं, लेकिन हम जब हम जब क्षेत्र क्षेत्र में जाते हैं, सॉरी टू इंटरप्ट यू, हम जब क्षेत्र क्षेत्र में जाते हैं तो छोटे से बच्चे से पूछ लेते हैं कि अरविंद केजरीवाल को जानते हो, तो वो कहते हैं हाँ। हम कहते हैं uttar pradesh में आ रहा है, बताओ वो क्या कर सकते हैं, तो वो कहते हैं बिजली फ्री देंगे। तो बिजली फ्री का आपका बड़ा बढ़िया चलता है।
नहीं हमारे देखिए अभी पूरी बात पता नहीं है। बिजली फ्री देंगे, शिक्षा पे आपने देखा दिल्ली में किस तरह से काम हो रहा, स्वास्थ्य पे किस तरह से काम हो रहा। अभी मैं आपको नई एक योजना बता देता हूँ। सभी जितना भी बेरोजगार है, uttar pradesh की बात कर रहा हूँ, उसको रोजगार देंगे 100%। और जो 18 साल से ऊपर है, सुन लीजिए, सुन लीजिए, अरे सुनिए तो, सुनिए तो, ये, ये सब ये पहले भी कहा, सुनिए, सुनिए, हवा हवा नहीं, पहले भी कहा जा, अरे यही सवाल, यही सवाल पत्रकार हमसे जब दिल्ली में हम बिजली देने के लिए करते थे, कहते थे तो यही करते थे।
वो थोड़ा सा ज्यादा नहीं हो गया? कब फैक्ट्री लगेगी, कब इंडस्ट्री लगेगी, कब रोजगार देंगे, कैसे देंगे? चलिए हवा हवाई बातें नहीं, हवाई बातें नहीं, कैसे देंगे, कैसे देंगे, कैसे देंगे?
ये इस, इस जनता ने, इस देश की जनता ने अभी तक देखा नहीं था कि
आप सारे बेरोजगारों को रोजगार दे देंगे, बहुत बड़ी बात है ये, तो कैसे देंगे?
सुनिए, रोजगार डेवलप किया जाता है, रोजगार पैदा किया जाता है। जो अभी नरेंद्र मोदी जी ने स्किल योजना जो चलाई थी वो पूरी तरह फेल हो गई। वो बहुत अच्छी योजना थी, उस पर चलना चाहिए। होता क्या है, पैसा नहीं डाला जाता है। ये लोग जो पैसा जनता देती है, 5.5 लाख करोड़ का यहाँ पर बजट है, क्या 5.5 लाख करोड़ का बजट पूरा लगाया जाता है? जब वो पैसा ही नहीं लगाया जाएगा, वो पैसा स्विस बैंक में भेज दिया जाएगा, कोई योजना नहीं चलेगी। सब बच्चों के यहाँ रोजगार मिल सकता है। और जो 18 साल से ऊपर लड़के हैं, 25 साल तक उनको 5,000 रुपए महीने उनको बेरोजगारी भत्ता दिया जा सकता है। ये सब, सब कुछ नहीं, सब कुछ, सब कुछ सुन लीजिए, सुन, सैलरी बांध देंगे, 5,000 रुपए हर महीने सैलरी बांध देंगे।
सैलरी ना बांध देना उनकी सबकी, घर बैठे सैलरी बांध दीजिएगा।
अब एक सवाल आता है, ये सवाल नहीं आता, सवाल आता है कांग्रेस से और भाजपा से कि ये जो पाँच हज़ार लेके जाएंगे बच्चे, ये तो गलत काम में खर्च करेंगे। तो मैं इन लोगों से ये पूछना चाहता हूँ, ये गलत पढ़ाई पढ़ाई किसने? जो ये बच्चे पाँच हज़ार रुपये लेके, आपको ये क्यों नहीं लगता इस पाँच हज़ार का सही यूटिलाइज करेंगे ये बच्चे? हमारे देश के बच्चे उस पाँच हज़ार का गलत यूटिलाइज कैसे कर सकते हैं? आपने इतने साल क्या पढ़ाया?
तो आप ठीक है, हो गया कि आप कह रहे हैं कि बेरोजगारी पूरी तरह से खत्म कर देंगे, बिल्कुल शून्य कर देंगे ना, शून्य कर देंगे।
पूरी तरह से खत्म, पूरे शून्य कर।
इसके साथ ही साथ पांच हजार रुपए भी दे देंगे। मतलब बड़ा खुलकर इन्होंने बोला है कि सब कुछ दे देंगे, सब कुछ दे डालेंगे आप, इसको आप स्वर्णिम एक विकास की बयार यहां पर बहा देंगे। लेकिन ब्लूप्रिंट नहीं बताया आपने, ब्लूप्रिंट मैं जानना चाह रहा था क्या है।
देखिए अभी अभी जब पेट्रोल का पेट्रोल का दाम कम करने वाली बात हुई दिल्ली में, हमारा सारा सारा ब्लू प्रिंट बनता है। ऐसे नहीं कि हम अभी यहाँ पे बता दें, हम पूरे ब्लू प्रिंट के साथ। अगर अरविंद जी ने कुछ बोला, ये बोला अरविंद जी ने, और अभी आपने पंजाब में सुना होगा एक हजार रुपए प्रत्येक महिला को, अगर अठारह साल से ऊपर महिला है, चाहे एक महिला है चाहे दो महिला घर में, प्रत्येक महिला को एक हजार रुपए दिया जाएगा। अब उनसे पूछा जा रहा है एक हजार रुपए कहाँ से देंगे? दो लाख करोड़ का बजट है, उन्होंने कहा, और दस हजार करोड़ इसमें खर्च हो रहा मात्र दस हजार करोड़ हमारी बहनों को दिया जा सकता है। इसी तरह uttar pradesh का भी ब्लू प्रिंट देंगे आपको, पूरा देंगे ब्लू प्रिंट।
ठीक है, आम आदमी पार्टी ने बड़ी दिलचस्प बातें की है, इसको लेकर मैं आपसे सवाल करूंगा। आम आदमी पार्टी कह रही है कि बेरोजगारी को शून्य कर सकते हैं, लेकिन आपकी नीयत ठीक नहीं है। वो कह रहे हैं कि हम पांच पांच हजार रुपए हर घर में हर युवा को बांटेंगे, आप नहीं बांट पा रहे क्योंकि आपकी नीयत ठीक नहीं है। वो कह रहे हैं कि हम ऐसा विकास करेंगे कि जो किसी ने आज तक ना देखा होगा और ना देख पाएगा, ऐसा विकास हम करके दिखा देंगे, आप नहीं कर पा रहे क्योंकि आपकी नीयत ठीक नहीं है। वो कह रहे हैं सब कुछ हो सकता है uttar pradesh में, लेकिन हो नहीं पा रहा क्योंकि आपकी नीयत ठीक नहीं है। आम आदमी पार्टी के लिए आप क्या कहना चाहेंगे?
मैं <clears throat> अक्सर दिल्ली जाता हूँ तो जैसे इन्होंने कहा कि दिखता नहीं है, इनके यहाँ भी कुछ दिखता नहीं है और जो इनके ख्वाब हैं वो दिखने वाले यहाँ भी नहीं हैं। तो केवल ख्वाब दिखाने का और उनको लोगों को ठगने का काम केजरीवाल करते हैं। बड़े ठग हैं, इन्होंने अन्ना जी को ठगा, सरकार बनाई। और सवाल किया था मेरे समाजवादी मित्र ने कि जब इनकी सरकार थी तो इनके मंत्री गायत्री प्रजापति जेल गए थे बलात्कार के मामले में। ये इनके सुशासन का हाल था।
वो कुलदीप सेंगर बोल देंगे।
नहीं, हमने उनको निकाला ना, हमने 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 उनको निकाला, हमने उनको निकाला, लेकिन हमारे प्रदेश के माननीय मुख्यमंत्री जी ऐसे हैं कि उन्होंने गृह मंत्री के बेटे को मुकदमा करा करके जेल भेजा, इनकी सरकार में उसको लगातार बचाने का काम किया। उसके इसके अलावा हमारी तमाम जो योजनाएं हैं, चाहे वो वैक्सीनेशन आपने देखा होगा सभी को मिला है। और और सवाल के क्या था इन्होंने कुछ,
चलिए ठीक है, वैक्सीनेशन सभी को मिला, वैक्सीनेशन को लेकर भी बात कर रहे हैं। नेताओं ने एक एक कमेंट कर दिया है, किसी को भी कोई भी सवाल जवाब अपने नेताओं से करना हो तो वो करने के लिए स्वतंत्र है। ठीक है, सबसे पहले आपसे आता हूं, आम आदमी पार्टी की टोपी है, सब कुछ देने के लिए राजी हैं, किससे सवाल है?
मेरा सवाल बीजेपी के प्रवक्ता जी से है। अभी अभी इन्होंने कहा कि केजरीवाल एक झूठ की, फरेब की दिल्ली में इन्होंने तस्वीर बना रखी है। हमारे प्रतिनिधि ने अभी एक ब्लूप्रिंट का वादा किया था कि हमारे पास ब्लूप्रिंट है और जो हमने दिल्ली में दिया है वही हम आपको uttar pradesh में दे सकते हैं। आपको कहीं ऐसा नहीं लगा कि उस प्रश्न से हट के ये दूसरे विषय पे बात करने लगे?
नहीं, देखिए वो प्रश्न, वो उत्तर जो है वो भी थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है।
जी, ये जी
कहाँ 2-3 करोड़ की जनता और कहाँ पर 23, 25, 27 करोड़ की जनता, कैसे?
मैं अगर मैं जी बिल्कुल,
यहाँ पर सुरक्षा एक बड़ा मसला है, वहां पर सुरक्षा आपके हाथों में नहीं है, पुलिस आपके हाथों में नहीं है, यहाँ पर कैसे करेंगे जब एक्सपीरियंस ही नहीं है?
मैं जब हम दिल्ली में सरकार बनाने के लिए निकले थे तब भी हमारे पास कोई अनुभव नहीं था, सिर्फ था तो विश्वास और देशभक्ति की भावना। अगर हमने दिल्ली में करके दिखा दिया तो आप विश्वास रखिए हम uttar pradesh में भी कर सकते हैं। संख्या बल से कोई फर्क नहीं पड़ता है कि हमने दो करोड़ लोगों को दिया है या हम चौबीस करोड़ को दे सकते हैं, बात नीयत की है।
ठीक है, ये ठीक है, ये बड़ी बढ़िया चीज है। नेता जो होते हैं हमेशा विश्वास दिलाने की कोशिश करते हैं और uttar pradesh की जनता भी ऐसी है जिसने बसपा पर भी विश्वास किया, सपा पर भी विश्वास किया और इसके साथ ही साथ अब बीजेपी पर भी विश्वास किया और 5 साल के लिए सत्ता सौंप दी। क्या कह रहे हैं?
मैं भारतीय मैं विनय गुप्ता हूँ।
नाम बताइएगा पहले।
मैं भारतीय जनता पार्टी के जो नेता बैठे हैं उनसे पूछना चाहता हूँ, कानपुर शहर के लिए भारतीय जनता पार्टी ने क्या किया, शिक्षा के लिए क्या किया, स्वास्थ्य के लिए क्या किया? हैलेट अस्पताल आपका बगल में है, उर्सला आपका बगल में है, और जो मेट्रो का प्रोजेक्ट था, जो राम राम जपना और पराया काम अपना, ये हमारे माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने इसको मेट्रो लगवाई थी। ये जवाब दे दें कि आपने शिक्षा पे क्या काम किया कानपुर जनपद में, आपने स्वास्थ्य के लिए क्या काम किया कानपुर जनपद में, और आपने हमारे यहाँ इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए क्या काम किया।
ठीक है, सवाल मैं लूंगा लेकिन उससे पहले एक और चीज पूछ लेता हूं। ये जनता भी पूछती है और जैसा कि अभी आपके ही समर्थक ने कहा कि राम राम जपना और पराया जो नाम काम है उसको नाम देना अपना, ठीक है, इसी पर सवाल है कि लोग अब पूछने लगे हैं कि कोई भी काम होता है, बीजेपी कोई भी काम करती है तो समाजवादी पार्टी उस पर क्रेडिट लेने की होड़ मचा देती है, तो सब काम जब आप ही ने किए हैं तो जनता ने फिर आपको फेल क्यों किया?
आप मीडिया बंधु को पूरी तरह से ये जानकारी में है कि जो भी फीता काट रहे हैं योगी आदित्यनाथ uttar pradesh में, वो माननीय अखिलेश यादव जी ने सरकार में रहते उसका शिलान्यास किया था।
शिलान्यास शिलान्यास आप शिलान्यास आपने किया, काम उन्होंने कराया, लोकार्पण कर दिया, तो समस्या कहाँ है फिर?
शिलान्यास का शिलान्यास कर रहे हैं। समस्या यह है कि जो उनका जो इंफ्रास्ट्रक्चर जो कानपुर महानगर की जनता को चाहिए था, आज सड़क उन्होंने कहा था गड्ढा मुक्त हो जाएगा, पांच साल हो गए योगी आदित्यनाथ गड्ढा मुक्त नहीं कर पाए। यहाँ की महापौर जो है इतनी निकम्मी महापौर है कि आज तक ऐसा महापौर नहीं कानपुर महानगर में हुआ। पूरे महानगर का जनता त्राहिमाम त्राहिमाम कर रही है। सड़क, पानी, बिजली की समस्या पांव पसेरे है। डेंगू, डायरिया के इतनी हत्याएं, इतने लोग मर रहे हैं। गरीब बस्तियों में आप जाके देखिए बहुत बुरा हाल है। आज कानपुर नगर निगम का जो नगर आयुक्त है वो कान में तेल डाले बैठा है, अधिकारी सुन नहीं रहे हैं। रोज हत्याएं हो रही हैं, ये जबकि ये पुलिस कमिश्नरी हो गई, उसके बाद भी कानून व्यवस्था कानपुर महानगर में
कहने का मतलब है 2017 से पहले का-, जो कानपुर था वो चमकता था। यहाँ कोई कुछ बताना चाहेगा? आप नाम बताइएगा अपना जरा।
मेरा नाम श्याम सिंह यादव।
नारे लगा दीजिए, नारे लगाते रहिए, नारे लगाते रहिए। हाँ, नारे लगते रहने चाहिए, रुकने नहीं चाहिए, नारे लगते रहने चाहिए।
मेरा नाम श्याम
हाँ, नहीं नहीं, नारे लगते रहने चाहिए, रुकने नहीं चाहिए।
मेरा नाम श्याम सिंह यादव, पूर्व समाजवादी पार्टी गोविंद नगर। हम अपने साथी से पूछना चाहते हैं कि बाबा जी को इतनी क्या जल्दी थी कि अभी मेट्रो का उद्घाटन कर गए। दिसंबर में आदरणीय प्रधानमंत्री
वो ना करते और उसका फायदा आपको मिल जाता।
प्रधानमंत्री क्यों लोकार्पण कर, इतनी क्या जल्दी थी दोनों लोग,
ठीक है, लोकार्पण से डर लग रहा है, ये है। हाँ,
इतनी क्या जल्दी थी कि बाबा पहले कर गए, अब प्रधानमंत्री जी दिसंबर में आ रहे लोकार्पण करने। कारण एक काम का दो बार लोकार्पण होता है। आदरणीय सी जैसे हमारा।
एक काम का दो बार लोकार्पण होता है, ये सवाल है, इसका जवाब दीजिएगा।
असल में जो <clears throat> मेट्रो प्रोजेक्ट है वो इनका, जैसे आपने कहा कि राम राम जपना पराया माल अपना, इसी तरह से मेरे मित्र कर रहे हैं कि मेट्रो जो प्रोजेक्ट है वो केंद्र का है। जब इन्होंने ही इनके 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 ही नेता राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने कहा था कि जायसवाल जी के सानिध्य में रहकर मैंने इसके जो है लोकार्पण किया था, जब आप ट्वीट किया था। इनकी और उनकी ही ट्यूनिंग नहीं मिल रही है नेता की। इसके अलावा तमाम एम्स, जितने एम्स uttar pradesh के अंदर अब आए हैं, आज तक नहीं आए। इस, इसके अलावा जितने अस्पताल बने हैं, जितना स्ट्रक्चर खड़ा हुआ है स्वास्थ्य सेवाओं का, कभी uttar pradesh में नहीं हो पाया। और इन लोगों को यही डर है कि विकास के नाम पर भारतीय जनता पार्टी सरकार फिर से बना रही है और ये किसी, किसी भी तरह से छोटे छोटे दलों को जोड़ करके सरकार में आना चाहते। काम तो इन्होंने किया नहीं, हमने जनता के दिलों से अपने आप को जोड़ा है, ये दलों को जोड़कर आना चाहते।
ठीक है, समीकरणों की अगर बात करें तो लोग कहते हैं कि समाजवादी पार्टी के साथ जैसे कि एक तरफ ओपी राजभर साहब आ गए हैं, दूसरी तरफ अब जयंत चौधरी भी इनके साथ आते नजर आ रहे हैं, तो ऐसे में अगर वो समीकरण अगर हम चेक करते हैं तो वहां आपका खेल बिगड़ता हुआ नजर आ रहा है।
जनता के दिलों से जो है हमारा सीधा सीधा नाता है। ये समर्थन दलों का ले रहे हैं, हम दिलों का ले रहे हैं, बस इतना सा फर्क है। और आने वाले चुनाव में ये पता उनको लग जाएगा कि भारतीय जनता पार्टी जब सरकार बनेगी तो इनको पता लगेगा कि हाँ हमने कुछ किया नहीं है।
ठीक है, हमारे बीजेपी के जो नेताजी है वो आप पर आरोप लगा रहे थे कि 2017 से पहले दंगे देखे थे आपने, मुजफ्फरनगर की बात कर रहे थे, कानपुर की बात कर रहे थे, आगरा की बात कर रहे थे, सैकड़ों दंगे गिनवा रहे थे, लेकिन बता रहे हैं कि 2017 के बाद कोई भी दंगा नहीं हुआ, तो आपकी पार्टी कहीं ना कहीं इसमें विफल रही थी।
दंगा कराने वाले यही हैं।
ठीक है,
जो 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 चोर था वही तिजोरी पे बैठ गया, तो दंगा कहाँ से होगा, चोरी कहाँ से होगी?
ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। तो आपका कहने का मतलब यह है कि आपका एडमिनिस्ट्रेशन फेल रहा था और ये दंगा कराते रहे। आपकी सरकार अगर दोबारा आएगी तो ये लोग दोबारा दंगे करवाएंगे, मतलब प्रदेश में दोबारा दंगे होंगे।
ये ये नाथूराम गोडसे के मानने वाले लोग हैं। ये हमेशा अफवाह फैला करके, हमेशा अफवाह फैला करके भाई को भाई से लड़ाने का काम करते हैं। और चूंकि इसी के नाम पे ये सत्ता में आए, दोबारा फिर ये कोई ना कोई षड्यंत्र खड़यंत्र करना चाहेंगे। मैं देश और प्रदेश की जनता से आपके चैनल के माध्यम से सावधान करना चाहती हूं कि इनके जो ये षड्यंत्र करते हैं, इनके षड्यंत्र से हमको होशियार रहना है। और दूसरा, ये अल्पसंख्यक विभाग के अध्यक्ष है भारतीय जनता पार्टी के, ये बताएं कि वसीम रिजवी के रहते हुए ये समाज बहुत भारतीय जनता पार्टी में जो वसीम रिजवी जो बयान दे रहा है, आज अल्पसंख्यकों की क्या स्थिति uttar pradesh में?
नहीं, बयान तो हर कोई देता है, बयान तो, बयान तो आप भी दे रहे हैं, आप भी, आप भी जिन्ना को लेकर बयान दे रहे हैं, आप भी जिन्ना को और देश के बड़े बड़े जो लोग रहे उनको एक साथ खड़ा कर रहे हैं, आप भी जिन्ना की बातें कर रहे हैं।
ये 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 योगी आदित्यनाथ जिन्ना का सहारा ले रहे हैं सबसे ज्यादा। आप चैनलों में देखिए, योगी आदित्यनाथ, योगी आदित्यनाथ सबसे ज्यादा सहारा जिन्ना का अगर कोई ले रहा है तो योगी आदित्यनाथ ले रहा है, क्योंकि उसको मालूम है कि uttar pradesh में की जनता हमें माफ करने वाली नहीं।
नहीं, अखिलेश यादव अपने मुंह से जिन्ना बोलते हैं तो इसमें योगी आदित्यनाथ कहां से? ठीक है, नहीं, अखिलेश यादव ने, अखिलेश यादव ने अपने संबोधन में जिन्ना शब्द का इस्तेमाल किया।
मुख्यमंत्री वहां मुख्यमंत्री तय नहीं है, मौर्य मुख्यमंत्री होगा कि योगी आदित्यनाथ होगा, अभी तो उनकी चेहरा नहीं तय है।
ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। बड़ा सटीक सवाल है, सटीक जवाब दीजिएगा। आपने कहा जिन्ना का सहारा वो ले रहे हैं, लेकिन आप अपने संबोधन में फिर जिन्ना का जिक्र क्यों कर रहे हैं?
देखिए, माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने जो कहा है उस क्लिप को कई बार सम्मानित चैनलों ने, मो-, मोदी मीडिया को छोड़ करके जो सम्मानित निष्पक्ष निर्भीक पत्रकार बंधु हैं, उन्होंने एकदम क्लियर दिखाया है कि उन्होंने सिर्फ ये कहा कि ये तीन व्यक्ति जो महान पुरुष थे, ये एक साथ लॉ की जो लॉ की आजादी से पहले जो भी आजादी आज आज आजादी से पहले जो भी इस देश में रहता था,
जिन्ना महान पुरुष थे, जिन्ना महान पुरुष थे। आजादी के बाद आज के समय में जिन्ना को महान पुरुष माना जाएगा? जिसने इस देश का विभाजन कराया उसको आप महान पुरुष कहेंगे भारत की धरती पर बैठकर?
बिल्कुल नहीं कह सकता, बिल्कुल नहीं कह सकता।
आपने कहा, आपने कहा कि अखिलेश यादव ने उन तीनों को महान व्यक्ति बताया।
उन्होंने आजादी के पहले उन्होंने कहा, एक मिनट, आजादी से पहले उन्होंने बताया कि ये व्यक्ति, ये लोग एक साथ विदेश में ला की पढ़ाई करते थे, उसके बाद यहाँ आए और अंग्रेजों के खिलाफ इन्होंने जंग लड़ी।
अच्छा, वो ये बता रहे थे कि उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले वो महान व्यक्ति थे,
और डिवाइडेशन निश्चित रूप से अभी
उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले जिन्ना महान व्यक्ति थे, ये सपा कह रही है।
नहीं, सपा ने ये नहीं कहा है साहब, आप उसको तोड़ने की कोशिश ना करिए। देखिए, मैं जिन्ना आजादी से पहले हिंदू आजाद हिंदुस्तान के एक नागरिक थे, जैसे कि पटेल जी थे वैसे जिन्ना भी थे।
जिन्ना कौन थे, जिन्ना कौन है?
लेकिन जंगे आजादी के बाद जब बंटवारा हुआ तो वो व्यक्ति यहाँ से चला गया, जो यहाँ से चला गया।
जो चला गया उसका नाम का जिक्र करने की यहां जरूरत क्या है?
देखिए, इतिहास की जहां तक बात होगी, जब हिस्ट्री दोहराई जाएगी तो नाम तो लिया जाएगा, लेकिन लेकिन लेकिन
ठीक है, तो फिर आप कह रहे हैं कि अब कमर बाजवा का भी नाम लिया जाएगा, इमरान खान का भी नाम लिया जाएगा, पाकिस्तान का भी नाम लिया जाएगा, तो आप लेंगे?
इससे पहले मुस्लिम लीग से मुस्लिम लीग से सावरकर और इनके जो भारतीय जनता पार्टी के पुराने नेता थे वो मुस्लिम लीग से चुनाव लड़े, तो आज भारतीय जनता पार्टी सफाई दे कि क्यों इनका जो महापुरुष थे वो मुस्लिम लीग से चुनाव लड़े।
ठीक है, ठीक है, मैं जनता पर भी आऊंगा, लेकिन उससे पहले आम आदमी पार्टी से एक सवाल रहेगा, लेकिन उससे पहले एक जवाब के साथ आपसे निकलूंगा। जवाब ये चाहता हूं आपसे कि आपने कहा कि आपकी जब सरकार थी तब ये दंगे कराते थे, आपने खुलकर बोल दिया। अब आपकी सरकार दोबारा आएगी, मैं कहता हूं दोबारा आएगी आपकी सरकार, दोबारा आएगी तो प्रदेश में एक बार फिर दंगों की बयार बहेगी, क्योंकि ये दंगे कराते हैं ना।
देखिए, ऐसा है कि इन्होंने पैटर्न चेंज कर दिया दंगों का। दलितों दलितों की बेटियों को के साथ बलात्कार हो रहा है और रात में दो बजे पेट्रोल डाल के पुलिस फुकवा रही है।
अच्छा, कैसे? हाँ,
आज व्यापारी त्रस्त है। आज
आपकी सरकार आएगी तो ये दंगा फिर से नहीं करवाएंगे?
देखिए हत्याओं का ग्राफ बढ़ा है। आज
आपकी सरकार आएगी तो ये फिर से दंगे करवा देंगे?
इनकी क्षमता नहीं है।
2017 से पहले थी,
नहीं, 2017 से पहले ये षड्यंत्र करते थे, षड्यंत्र करते थे, लेकिन।
अब नहीं कर पाएंगे। अब क्षमता नहीं है षड्यंत्र करने की, अब षड्यंत्र करने की क्षमता नहीं रही आपके पास।
uttar pradesh की जनता फिर से दंगा नहीं देखना चाहती, इसलिए इनके नेता कभी मुख्यमंत्री नहीं बनेंगे। एक बात। दूसरी बात, इन्होंने कहा वसीम रिजवी, वसीम रिजवी इन्हीं का, इनके नेता आजम खान और इनके नेता मुलायम सिंह का पालतू पिल्ला था। वही याद करिए,
नहीं देखिए, थोड़ा मर्यादित शब्दों पर इस्तेमाल करेंगे। हाँ
याद करिए, याद करिए वो दिन जब आपने मौलाना कल्बे जव्वाद पर लाठी चार्ज करा के निर्विरोध उसको चेयरमैन बनाया था, उसका टाइम अब पूरा हुआ है। योगी जी ने केवल ये क्या है कि उसको हटा करके फिर से एक अच्छे आदमी को चेयरमैन बनाया है। और इसके अलावा जो इन्होंने कहा, ये जिन्ना की सोच के साथ ही आगे बढ़ रहे हैं, ये फिर से दंगे की राजनीति वही करना चाहते हैं। uttar pradesh की जनता ना अब दंगा देखना चाहती है, ना तुष्टिकरण देखना चाहती है और ना ना मजहब की राजनीति देखना चाहती है, वो केवल विकास की राजनीति देखना चाहती है। इसलिए फिर से योगी जी की सरकार बनेगी।
ठीक है, तो आप विकास की सरकार देखना, विकास देखना चाहती है, इसलिए फिर से एक बार उन्हीं की सरकार जो है वो बनेगी। ठीक है, आप क्या कह रहे हैं?
बीजेपी के प्रवक्ता जी से पूछना चाहते हैं, जो ये परिवारवाद कहते हैं समाजवादी पार्टी को, तो बीजेपी में जो अमित शाह जी के लड़के हैं जय शाह, उनको अध्यक्ष पद कैसे दिया गया, किस गुणवत्ता के बीसीसीआई से क्यों दिया गया, कि उसका जरिया इनसे पूछा जाए माननीय प्रवक्ता जी से, योग्यता क्या है?
बीसीसीआई में दिया गया। ठीक है, ठीक है।
विशेष योग्यता क्या है जो
अमित शाह की विशेष योग्यता क्या है बेटे की कि उनको अध्यक्ष पद दिया गया बीसीसीआई में? हाँ बताइए।
मेरा प्रश्न बीजेपी के प्रवक्ता से है कि अगर किसान लोकपाल बिल सही था तो नरेंद्र मोदी जी ने उसको वापस क्यों लिया, और अगर वो सही नहीं था तो फिर उन्होंने देश पे थोपने का काम क्यों किया?
ठीक है, देश में थोपने का काम क्यों किया? ठीक है, आप नाम बताइएगा पहले फिर।
देखिए, कानपुर की नगरी, मेरा नाम वरुण मिश्रा है। कानपुर की नगरी पे हम लोग खड़े हैं। प्रवक्ता महोदय बीजेपी के बैठे हैं। कानपुर महानगर में सांसद इनका, कानपुर महानगर में महापौर इनका, कानपुर महानगर में विधायक इनके दो, और शादी
बड़ा बढ़िया सवाल आ रहा है, जवाब दीजिएगा।
बड़ी मात्रा में सभासद इनके कानपुर महानगर में। और पूरे कानपुर महानगर में मैं पूछना चाहता हूँ, यहाँ भारतीय जनता पार्टी की ये तो कह देंगे मैं कानपुर के बाहर का हूँ, जो भी यहाँ पे भारतीय जनता पार्टी बैठा एक काम कानपुर में विकास का बता दें। और हमसे ये पूछे कानपुर में समाजवादी पार्टी ने, कानपुर की बात कर रहा हूँ, कानपुर में समाजवादी पार्टी ने क्या किया, जो आज मैच चल रहा है कानपुर में, ये समाजवादी पार्टी की देन है। आज जो फूलबाग में, आज आज जो आज जो फूलबाग में जो इतना बढ़िया गार्डन बना है, ये समाजवादी पार्टी की देन है। आज जिसको कमिश्नर अपना ऑफिस बनाना चाहता है पार्किंग स्थल को, ये समाजवादी पार्टी की देन है। आज चिड़ियाघर के अंदर ट्रेन चल रही है, ये समाजवादी पार्टी की देन है। समाजवादी पार्टी समाजवादी नहीं, ये है, ये
समस्या तो यही है कि देन सब समाजवादी पार्टी के, लेकिन वोट ना then.
जनता वोट क्यों नहीं दे, जनता ने वोट क्यों नहीं दिया?
है, मौके पर है चौहान साहब, ये सब मौके पर है, ये सब मौके पर दिख रहा है, जनता जिसका लाभ ले रही है। मैं पूछना चाहता हूं भारतीय जनता पार्टी के लोगों से, एक काम, ओनली फॉर एक काम बता दें। मेट्रो की भी शिलान्यास हमने किया था, चलिए लोकार्पण आपने कर दिया, इसके अलावा एक काम बता दें आपने कहा सिंगल वन काम।
एक काम, सिर्फ एक काम, सिंगल एक काम, बिल्कुल एक काम पूछूंगा आपसे, आप तब तक सोच लीजिएगा एक काम।
मैं भारतीय जनता पार्टी के
तब तक आम आदमी पार्टी के पास आते हैं। आप ये देख रहे हैं जब बहस शुरू हुई है, आपके पास शिक्षा का मॉडल, 300 यूनिट बिजली फ्री का मॉडल, दिल्ली का मॉडल, हम ये दे देंगे, हम वो दे देंगे, तरह तरह की बातें, भिन्न भिन्न प्रकार की चीज और सोच जो है वो आपके पास है। लेकिन आप एक चीज समझ रहे हैं कि मुद्दे दरअसल इनके पास हैं। ये जो चीज आज तक करते आए हैं उन्हीं मुद्दों को भुनाकर जनता से वोट ले जाएंगे। आपके पास कुछ नया है नहीं,
देखिए, यही दुर्भाग्य है इस देश का, बस यही दुर्भाग्य है कि कंक्रीट, एक मिनट, कंक्रीट अभी तक, अभी तक जब से राजनीति में अरविंद केजरीवाल जी नहीं आए थे तब तक ये कंक्रीट के मुद्दे थे।
भाग्य तो नहीं बदल रहा ना।
जो अभी आपने देखा इतने सारे नेता बैठे हुए हैं जो हमारे, वो केवल कंक्रीट की विकास करते, बात करते हैं, लेकिन कभी उन्होंने ह्यूमन के विकास की बात की कि कैसे बच्चों को पढ़ाया जाए, कैसे बच्चों को इंजीनियर बनाया जाए। राजनीति पुल नहीं बनाती है, राजनीति सड़क नहीं बनाती है, राजनीति इंजीनियर बनाती है और इंजीनियर उस सड़क को बनाते हैं। तो ये लोग कभी शिक्षा की बात नहीं करेंगे, ये लोग बात करेंगे कंक्रीट की, जिसमें पैसा खाया जाता है, जिसमें जैसे मान लीजिए इस विभाग में दो हज़ार करोड़ आया, उस दो हज़ार करोड़ को कैसे खाया जाए।
सबसे ज्यादा किसने खाया आप बताइए।
आप देखिए, मैं, मैं तो सभी पार्टियों के एक तरफ रखता हूं, केवल आम आदमी पार्टी को एक तरफ रखता हूं। आम आदमी
सब पर आरोप मत लगाइए, अपने साथियों पर आरोप मत लगाइए। कल को अगर यहाँ पर अलायंस करना पड़ गया तो समस्या हो जाएगी।
मेरी बात सुनिए, मैं अलायंस क्यों कर रहा हूं, पहली बात ये भी समझ लीजिए, मैं अलायंस इस विकास पे, कंक्रीट के विकास पे नहीं कर रहा हूं, मैं अलायंस कर रहा हूं सांप्रदायिकता पे। सुनिए, सांप्रदायिकता की पूरी बाजार है भारतीय जनता पार्टी, इसको रोकने के लिए हम कुछ भी करेंगे, किसी के भी साथ।
तो रोकने के लिए जो भ्रष्टाचार कर रहे थे उनके साथ आ जाएंगे।
तो कौन, देखिए वही मैं कह रहा हूँ, वही मैं कह रहा हूँ, यही तो मैं कह रहा हूँ, वो ज्यादा खतरनाक है, जब आदमी नहीं बचेगा।
कह रहे थे कि सब ऐसे ही है, मतलब कम खतरनाक ठीक है, भ्रष्टाचार वाले ठीक है, अपने साथ रख लेंगे,
हाँ बिल्कुल सही बात, डकैतों से बचाने के लिए चोरों का साथ करना पड़ेगा।
ठीक है। डकैतों से बचने के लिए चोरों का साथ लेना पड़ेगा। कौन चोर?
अरे भाई,
फिर लोग कह देंगे चोर चोर मौसेरे भाई, फिर लोग कह देंगे कि चोर चोर मौसेरे भाई।
देखिए, देखिए मैं आपको ये बताऊं,
क्या नेताजी कह रहे हैं कि जो भ्रष्टाचारी है वो देश को बर्बाद कर रहे हैं और जो सांप्रदायिक ताकतें हैं वो देश को खत्म कर रही हैं, इसलिए नेताजी भ्रष्टाचार को, भ्रष्टाचारी जो उनको अपने साथ ले लेंगे। एक काम सोचने के लिए बोला था आपसे, बताइएगा।
इनके चोर चोर मोसरे वाली बात मुझे याद आ गई। इससे पहले इनके नेताजी ने गठबंधन किया था राहुल गांधी के साथ, बुरी तरह हारे। उसके बाद किया मायावती के साथ, बुरी तरह हारे। अब तीसरे गठबंधन और कर रहे हैं, बुरी तरह फिर से हारेंगे। तो ये और का, मैं कानपुर तीसरी बार आया हूँ, मुझे कानपुर में घूमकर सड़कों पे बड़ा अच्छा लगा, खूबसूरती है। हाँ, सड़कों सड़कों में सड़कों में सफाई है। और माननीय शर्मा जी ने बताया पांच काम इन्होंने गिनाए, पांच काम, पांच काम, पांच काम शर्मा जी ने गिनाए और पांचों बता दे कि हमने सोचा था भाजपा ने किया है।
एक काम, एक काम पूछ रहे हो। हाँ
इन्होंने बताया, इन्होंने खुद बताया ना कि सोचा हमने था, क्या भाजपा ने, मैं नहीं बताऊंगा, इन्होंने खुद बताए।
ठीक है, आपने ऐसा कहा था कि हमने पांच काम सोचे थे, कर दिए दरअसल भाजपा ने।
ये कौन से काम करे इन्होंने? काम नहीं नहीं, कौन सा काम इन्होंने किया? एक कौन?
ठीक है, ठीक है, वो कह रहे कौन सा काम भैया, एक काम कौन सा किया आपने? कोई नहीं किया।
जो इन्होंने कहा ना, हाँ, जो जो इन्होंने कहा मेट्रो, मेट्रो भारतीय जनता पार्टी।
चलिए ठीक है, आप कानपुर में पूरा घूमे, कानपुर में बताइए आपको फख्र हो रहा हो कि यार मेरी सरकार आई तो कानपुर में ये बदलाव हुआ है।
जब मैं घुसा जाजमऊ पुल से तो पुल के दोनों तरफ खूबसूरती थी, ग्रीनरी है खूब सारी।
नेताजी कह रहे हैं कि जाजमऊ पुल के दोनों तरफ बहुत खूबसूरती देखने को मिली। हाँ
और उसके इसके इसके अलावा जब मैं सड़कों पर निकला तो गड्ढे नहीं है और व्यवस्था।
यही तो खूबसूरती है, यही तो खूबसूरती है। कानपुर जो है, कानपुर जो है गंगा के किनारे बसा शहर है और गंगा के चलते यहाँ पर समस्याएं और समाधान जो है वो गंगा से ही होकर निकलता है। हाँ
मेरा मेरा दूसरा क्वेश्चन, मेरा दूसरा क्वेश्चन है, uttar pradesh आपसे जवाब मांग रहा है। uttar pradesh अभी तो कानपुर का जवाब नहीं दे पाए, uttar pradesh आपसे जवाब जवाब मांग रहा है कि कल पश्चिम uttar pradesh को मैनेज करने के लिए किसान आंदोलन के बाद आपने जेवर एयरपोर्ट का शिलान्यास किया जाके, जो पश्चिमी uttar pradesh ने हिंदुस्तान को चौधरी चरण सिंह जैसा प्रधानमंत्री दिया था, किसान नेता दिया था, उसका एयरपोर्ट लखनऊ में, लखनऊ में उसके एयरपोर्ट को अडानी को बेचने का काम इन्हीं भारतीय जनता पार्टी के लोगों ने किया है। किस मुंह से पश्चिमी uttar pradesh में जो?
ठीक है, विकास किसी भी रास्ते से हो, ठीक है, विकास होना चाहिए। ठीक है, आप क्या कह रहे थे, नाम बताइएगा पहले फिर कहिएगा।
मेरा नाम अजय शर्मा है।
ठीक है अजय जी बताइए।
मैं गुंडागर्दी पे लोग बात करते हैं, मैं ये जानना चाहता हूँ इतिहास के पन्नों में पहली बार ऐसा लिखा जाएगा कि पहला प्रदेश का मुख्यमंत्री बनते ही 45 मुकदमे अपने ऊपर जो लगे थे गंभीर धाराओं में, वो पहले अपने उन्होंने वापस लिए और वो गुंडागर्दी पे बात करते हैं। और दूसरी चीज मैं ये जानना चाहता हूँ, 2017 में इन्होंने अपना मैनिफेस्टो जारी किया था जिसमें इन्होंने 70 लाख रोजगार युवाओं को देने का वादा किया था और लैपटॉप के साथ एक जीबी इंटरनेट डेटा देने का भी वादा किया था। कितने वादे इन्होंने पूरे किए, मुझे मैं ये जानना चाहता हूँ।
ठीक है, जो जो जमीनी मुद्दे हैं उस पर आऊंगा, प्रोग्राम आगे धीरे धीरे बढ़ेगा उस हिसाब से आऊंगा, धीरे धीरे सारे मुद्दों पर आऊंगा, लेकिन उससे पहले कांग्रेस के भी हमारे नेताजी बैठे हुए हैं।
भारतीय जनता पार्टी के हिसाब से सन 2014 से ही भारत आज़ाद हुआ है, ठीक है। जो इन ये लोग जो सोचते हैं, इनकी सोच है कि सन 2014 से इन लोगों ने जो है हिंदुस्तान को आज़ाद किया है, इससे पहले गुलाम थी देश कुल मिलाकर के। और
वो तो एक अभिनेत्री का अपना व्यक्तिगत बयान है। हाँ,
व्यक्तिगत बयान नहीं, ये लोग खुद सोचते हैं, इनकी मानसिकता यही है, अपनी मानसिकता।
आपको इनकी मानसिकता के बारे में इतना करीब से कैसे मालूम है?
प्रदेश की जनता ने अब ठान लिया है, सन 2022 में एक वैक्सीन लगेगा भारतीय जनता पार्टी को, एक लगेगा सन 2024 में, और दोनों को एक एक वैक्सीन जब लग जाएगा ना, ये सत्ता से दूर अपने आप हो जाएंगे। इतनी त्रस्त है हिंदुस्तान की जनता इनसे।
आपका मेन मोटिव क्या है? मेन मोटिव बताइएगा। बीजेपी को हटाना मेन मोटिव है या जीतना मेन मोटिव है?
हमारा मेन मोटिव है कांग्रेस पार्टी को जिताना।
आपका मेन मोटिव कांग्रेस पार्टी को जिताना है।
हाँ,
तो इसमें तो आपकी लड़ाई फिर सपा से भी है, आपकी लड़ाई आपसे भी है, आपकी लड़ाई बीजेपी से भी है।
सबसे है, लेकिन इस सब में से सबसे घातक भारतीय जनता पार्टी है जो आम जनता जनमानस को मारने का काम कर रहे हैं ये लोग।
ठीक, आप ये कह रहे हैं कि बीजेपी एक नंबर पे ना रहे, सपा एक नंबर पे रहे, बीजेपी दूसरे पे, आप तीसरे पे रह लेंगे।
एक नंबर दो नंबर नहीं, हम एक नंबर पे हैं और एक नंबर पर रहेंगे।
दूसरे नंबर पे किसे रखना चाहेंगे
हम एक नंबर पे हैं, दूसरे नंबर पे कौन रहेगा ये मुझे नहीं पता, लेकिन भारतीय जनता पार्टी को एक वैक्सीन 2022 में लगना तय है और एक 2024 में लगना तय है।
आप?
ये कहते हैं हाँ खूब देखिए खूब देखिए।
आपने तो कई सरकारें आती जाती देखी। हाँ, आप क्या कह रहे थे? पीछे से कुछ, पीछे से कुछ कह रहे थे आप?
हम ये कह रहे हैं कि ये मिलें किसके ज़माने में बंद हुई? इसका उत्तर दें इतने जनता नहीं नहीं आप लोग बताइए।
नहीं, आप बता दीजिए, आप बता दीजिए। नहीं, नहीं, आप बता दीजिएगा।
नहीं तो बंद करने की जिम्मेदारी किसके थी? चालू करने के लिए कहा, बंद किसने करी थी?
बंद किसने कराया मुझे भी समझा दीजिए, बंद किसने कराया?
बंद किसने, किसकी गवर्नमेंट थी आप बताइए? मिले कब से बंद है?
ठीक, ठीक है।
किसी ने बंद नहीं
तो वो कह रहे हैं कि मिलें बंद आपने करवाई, वो कह रहे हैं।
अटल बिहारी वाजपेयी ने फूलबाग के मैदान से ऐलान किया था कि मैं ये मिलें चालू करूंगा, प्रधानमंत्री बन गए लेकिन मिलें चालू नहीं हुई। नरेंद्र मोदी ने कहा था कि औद्योगिक स्वरूप वापस लौटाएंगे, आज तक नरेंद्र मोदी दोबारा प्रधानमंत्री बन गए, औद्योगिक स्वरूप नहीं लौटा पाए। मैं पूछना चाहता हूं, ये जुमलों की पार्टी है, ये नरेंद्र मोदी का नाम पूरे देश में फेंकू पड़ा क्योंकि फेंक फेंक करके ये प्रधानमंत्री बन गया।
यहाँ, यहाँ पर हर किसी को कुछ ना कुछ कहना है, लेकिन नेताओं को सुनिए कि दरअसल वो कह क्या रहे हैं, फिर आप काउंटर करिए। हाँ, क्या कह रहे थे आप?
नए रोजगार पैदा किए गए हैं और जो सरकार की योजनाएं हैं वो रोजगार पैदा करने के लिए हैं। तमाम जो युवा हैं उनको लोन,
चलिए ठीक है, आपने कहा कि जो सरकार की तमाम योजनाएं हैं रोजगार को पैदा करने के लिए, आप मुझको दो गिनती की योजनाएं बताइए कि जिससे आपको लग रहा हो कि रोजगार बहुत तेजी से पैदा किया जा रहा है।
जैसे अपना कौशल विकास है, इसके अंदर युवाओं को जो रोजगार दिया गया और कुछ जो IT,
लोग कह रहे हैं कौशल विकास के तो दफ्तरों पर ताला पड़ गया।
वो उनका नजरिया है ना, उन्हीं वो खुद परेशान है, उनको दूसरा ही परेशान दिखता है। मोदी जी और योगी जी अपना काम कर रहे हैं, युवाओं को रोजगार दिया जा रहा है।
ठीक है, युवाओं को रोजगार दिया जा रहा है और लोग आप परेशान हैं दरअसल इसलिए क्योंकि रोजगार मिल रहा है।
साहब, सबसे पहली बात कि इनका जुमला इसी से समझ में आता है कि आज के समय में आप यहाँ पर कानपुर की विकास की बात करने आए हैं और आज, आज इनके पास कानपुर का एक बीजेपी का कोई प्रवक्ता नहीं तैयार हुआ जो यहाँ बैठे। और जिस तरीके से हमारे मोदी जी गुजरात का विचार दिखा करके uttar pradesh में चुनाव लड़ने की तैयारी कर रहे हैं, उसी तरीके से बीजेपी के प्रवक्ता बाहर से बुला करके यहाँ बैठाला जा रहा है, क्योंकि कानपुर में कोई प्रवक्ता नहीं है, क्योंकि उन्होंने कोई विकास नहीं किया है जिसका जवाब देने के काबिल कोई हो जो आकर के इस कुर्सी पे बैठे।
नहीं ठीक है, प्रतिनिधि तो यहाँ मौजूद है, प्रतिनिधि तो मौजूद है, कोई ना कोई जवाब देने के लिए तो मौजूद है।
इसलिए लखनऊ से बुला कर।
ठीक है, आप क्या कह रहे थे?
कुछ नहीं,
नहीं, नहीं, बोलिए बोलिए, इधर आइए, आप सामने आइए, नाम बताइएगा और बताइएगा कानपुर के बारे में थोड़ा बताइएगा कि आपके लिए दरअसल मुद्दा क्या है, किस मुद्दे को देखकर आप चुनाव में वोट देने जा रहे हैं।
हम लोग हम लोग जिला फिरोजाबाद से हैं सर जी, यहाँ आए।
बाहर से आए हुए हैं, मेला घूमने आए हुए हैं, ठीक है, ये मेला जो है यहाँ पर लगा हुआ है, वहीं पर, वहीं पर क्या क्या क्या
झूठा रोजगार। भारतीय जनता पार्टी पब्लिक इसलिए बोलने से डरती है क्योंकि ये उनको ऊपर मुकदमे लिखने का काम करती है भारतीय जनता पार्टी।
दिखाइए।
की फ़ोटो लगाई गई है।
ये फर्जी रोजगार, कोई इसको कोई जॉब नहीं मिली।
यूपी गवर्नमेंट योगी जी की ऑफिशियल साइट है, इनको कोई जॉब जॉब नहीं मिली। और देखिए इसमें दिखाया जा रहा है, तीन तीन स्क्रीनशॉट है, तीन तीन है, देखिए तीन तीन है, देखिए एक और है, दो है, तीन है इनके। ट्विटर पे डाला है, फेसबुक में डाला है, इंस्टाग्राम में डाला है।
ठीक है, तो आप कह रहे हैं कि जो रोजगार की बात कर रहे हैं दरअसल वो पूरी भ्रामक है, झूठ बोल रहे हैं आप, वो युवा कह रहा है वहां से खड़े होकर।
और युवा समाजवादी का युवा है वो, वो <laughs>
ठीक है, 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 रुकिए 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 रुकिए, तसल्ली रखिए, तसल्ली रखिए, तसल्ली तसल्ली रखिए, तसल्ली रखिए, चिल्लाइए नहीं, ठीक है। वो समाजवादी का युवा है, उसको आप नौकरी नहीं देंगे।
नहीं, वो उसका काम अपने नेता को फॉलो करना है, झूठ फैलाना, भ्रामक चीजें को लाना।
नहीं नहीं, समाजवादी का अगर युवा है, कांग्रेस का कोई युवा है, आम आदमी पार्टी का कोई युवा है, उसको आप नौकरी नहीं देंगे।
वो अपने नेता को फॉलो कर रहा है, वो झूठ बोल करके और ट्वीट ट्वीट खेल करके, क्योंकि इनके दफ्तर ट्वीट खेला जाता है रोज, वही कर रहे हैं।
ठीक है, ठीक है, ठीक है, क्या कह रहे हैं आप?
आप भी तो अपने नेता को फॉलो कर रहे हैं, अपनी पार्टी की वकालत कर रहे हैं। अगर कोई नौजवान बेरोजगार है, इनसे रोजगारी मांगता है, तो उसको भाजपाई भाजपाई लोग कभी सफाई बता देते हैं, कभी कांग्रेसी।
ठीक है, ठीक है, आप रुके रुके रुके, देखिए देखिए, एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट, चिल्लाइएगा मत, मैं इनसे बात करना चाहता हूं। अगर बीजेपी की तरफ से आपको रोजगार मिलता है, आप उससे खुश होते हैं तो बीजेपी को वोट देंगे?
जो हमारे लोगों का विकास करेगा हम उससे खुश होंगे। लेकिन जब।
चलिए, वो कह रहे हैं कि हमें रोजगार दे दीजिए, हम आपको वोट दे देंगे।
कोशिश करेंगे।
ठीक है, कोशिश करेंगे आपको रोजगार देने की, फिर आप वोट दे दीजिएगा। ठीक है, ठीक है। आप क्या काम करते हैं, क्या काम करते हैं?
मैं प्राइवेट कंपनी में काम करता हूँ। मेरा सवाल भाजपा जी के प्रवक्ता जी से ये है, मेट्रो सिटी का ये वादा करते हैं नरेंद्र मोदी जी, योगी जी। आप दिल्ली से आए हैं, आपने देखा होगा कि कहीं पार्किंग या कुछ व्यवस्था, कुछ सिस्टमेटिक कानपुर लगा, पाँच साल में सारी व्यवस्थाएं ध्वस्त कर दी है। इस, इसका जवाब चाहिए।
ये मेट्रो को लेकर कह रहे हैं कि आपने भी देखा होगा सिस्टम नजर नहीं आता कि पार्किंग कैसे होगी, कैसे क्या चीज होंगी, सिस्टम की बात कर रहे हैं, सिस्टमेटिक नहीं है व्यवस्था।
असल में वो शायद अभी चले नहीं होंगे। पूरा जो मैं पूरा जो मेट्रो है ना, वो ना तो मोदी जी बनाते हैं ना योगी जी, वो इन्होंने ही कहा था इंजीनियर बनाते हैं, और वो सारी व्यवस्थाएं की गई हैं, सारी व्यवस्थाएं हैं। व्यक्ति को लगता है कि मुझे मैं सड़क पर अपनी बाइक खड़ी कर देनी है तो उनको जगह नहीं मिली होगी। हाँ, नहीं नहीं पा, पा, जहाँ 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 पार्किंग बनानी होगी वहाँ पार्किंग बनी है, और वो वो जगह के हिसाब से ही बनेगा ना।
ठीक है, बड़ा स्पष्ट होके समाजवादी पार्टी के साथी से पूछूंगा, समाजवादी पार्टी के एक नेताजी से एक सवाल कर लूं। ये कह रहे हैं कि मेट्रो मेट्रो आप कर रहे हैं, बीजेपी से सवाल था, लेकिन इस पर आप थोड़ा सा क्लियर करिएगा। ये कह रहे हैं मेट्रो मेट्रो आप कर रहे हैं, लेकिन पार्किंग की कोई व्यवस्था नहीं है, व्यवस्था जो है पूरी डामाडोल है, सिस्टमेटिक नहीं है।
निश्चित रूप से जब माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव जी मुख्यमंत्री थे, कानपुर महानगर में पार्किंग की व्यवस्था बनाई थी हमने। माल रोड पे, बड़ा चौराहा पे कई जगह हमने पार्किंग की व्यवस्था की थी। आज भी वो डिजिटल पार्किंग सबूत है इस कानपुर महानगर में। लेकिन आज भारतीय जनता पार्टी के मेयर हैं, सांसद हैं, विधायक हैं, इनकी सरकार है, इनके सभासद हैं, कहीं कोई विकास की एक काम अभी तक नहीं बता पाए। आज इनका कोई नुमाइंदा इस डिबेट में आपकी नहीं आ पाया है कि इन्होंने अपना मुंह चोरी करके घर में बैठ गए हैं, जनता को जवाब देने में।
वो आए हैं, वो आए हैं, कहाँ मुँह चोरी, कोई आए हैं, उनके प्रतिनिधि आए हुए हैं, ठीक है, आप बताइएगा।
आपने रोजगार देने की योजना जब पूछी उनसे, भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता जी से, तो वो कुछ नहीं बता पाए।
हाँ,
अब देखिए है क्या, उनके पास वास्तव में कुछ है ही नहीं।
रोजगार भी आप ही देंगे।
और वो तो मैंने बोला ना। अच्छा एक चीज देखिए, रोजगार देने के लिए अरविंद केजरीवाल कैसे दिल्ली में तैयार कर रहे हैं, इंटरप्रेन्योरशिप क्लासेस चला रहे हैं, जहां पर बच्चों को मालिक बनना सिखाया जाएगा। वर्ल्ड क्लासेस चल रही हैं, जो बिजनेस वर्ल्ड क्लास, ये पढ़ा रहे हैं वो बच्चों को। पढ़ा, इन लोगों ने पढ़ाया तो है नहीं, पढ़ाई के नाम पे तो ये बिल्कुल अंगूठा टेक बनाए हुए हैं आज तक। अभी अभी हमारे किसी साथी ने पूछा था जनता से, अब और आपने एक बहुत अच्छी बात कही कि अगर वो समाजवादी के समर्थक हैं तो ये रोजगार नहीं देंगे। अभी जनता के बीच से एक सवाल आया था कि ये लोग आ, आ, मतलब आ, सुरक्षा व्यवस्था के लिए क्या कर रहे हैं और विकास के कार्यों के लिए क्या कर रहे हैं, एक भी सही जवाब नहीं दिया। मुझे सिर्फ इतना ही दुख है कि ये इतने सालों से सत्ता से सत्ता में है, केंद्र की सत्ता में है, जो जनता सवाल पूछ रही उसका कोई जवाब नहीं दे पा रहे हैं।
ठीक है, एक चीज बता दीजिएगा थोड़ा क्लियर होके। वो कह रहे हैं कि मेट्रो तो दिख रही है, मेट्रो बन रहा है, काम चल रहा है, कंस्ट्रक्शन चल रहा है, सब कुछ है, पार्किंग कहीं नजर नहीं आ रही, वो भी आप ही देंगे?
देखिए ये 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 एक व्यवस्था है। जब जब हम विकास करने की बात करेंगे तो पार्किंग को भी देंगे। उनसे ये पूछिए मेट्रो की क्या जरूरत थी अभी, मेट्रो के, हाँ मेट्रो अभी अस्पताल की जरूरत थी, अस्पताल पूरा खंडहर पड़ा हुआ है।
मेट्रो की क्या जरूरत थी? आप नेताजी फंस गए, ठीक है। हाँ,
जो यहाँ का हैलट है, जो यहाँ का उर्सला है, उसमें पैसा लगाना चाहिए। मैं फिर कह रहा हूँ,
मतलब मेट्रो की जरूरत नहीं थी, आपकी सरकार आएगी तो तोड़वा दीजिएगा,
नहीं नहीं, क्यों तोड़वाएंगे, क्यों तोड़वाएंगे भाई?
जरूरत ही नहीं है।
ये ये काम ये काम हम क्यों करेंगे? हम ये कह रहे हैं कि अभी अस्पताल की जरूरत है, लोग मर रहे हैं, अभी उसकी जरूरत है, ना कि वो मेट्रो की जरूरत है जो इन लोगों ने बनाई। इन्होंने सिर्फ उसमें भ्रष्टाचार किया है। और सुनिए, अखिलेश यादव जिस काम को मान लीजिए 2000 करोड़ में बना गए, उन्होंने पूरा प्रोजेक्ट बनाया, इन्होंने 4000 करोड़ में बना के तैयार किया।
कितने में बना देते आप, कितने में बना देते?
अरविंद केजरीवाल कम में, अरविंद अरविंद केजरीवाल कम में बनाते हैं। अगर अखिलेश यादव अरविंद केजरीवाल को 2000 करोड़ की योजना दे गए होते, उसको कम से 1500 करोड़ में बना देते, वो 500 करोड़ बचाते। ये किया है दिल्ली में अरविंद केजरीवाल जी ने, बचाते फिर जनता में बांटते हैं ना हम लोग।
चाहते फिर कहाँ बांटते? जनता में बांटते आप लोग, ठीक है, चलिए जनता में बांटते आप लोग। आप बताइए क्या?
मैं थोड़ा सा क्षमा चाहते हुए इस बात कहूँगा, बार बार आप हमारे प्रवक्ता जी से एक प्रश्न कर रहे हैं कि ये काम भी आप ही करेंगे, ये काम भी आप ही करेंगे, तो हम राजनीति में गिने चुने काम करने नहीं आए हैं, हम भारत का संपूर्ण विकास करने के लिए आए हैं और कील से लेकर के कांटे तक का जो विकास होगा वो सब हम करेंगे। और आप हमें संख्या में छोटा मान के बार बार हतोत्साहित ना करिए।
आपके देखिए, आपके जो यहाँ पर बैठे हैं नेताजी बैठे हुए हैं, वो कह रहे हैं कि पांच हजार रुपए भी हम देंगे, रोजगार भी संपूर्ण हम दे देंगे, सब कुछ
जी जी, विश्वास रखिए, हर चीज हम देंगे, क्योंकि हमारी नीयत साफ है, हमारा उद्देश्य साफ है, हमारी भावना भगत सिंह।
ठीक है, कील से लेकर कांटे तक सब कुछ आप देंगे। ठीक है, हाँ बताइए, नाम बता के।
मैं ये कहना चाहता हूँ, मेरा नाम अनस उस्मानी है। मैं ये कहना चाहता हूँ कि वैचारिक मत भिन्नता हो सकती है हम सब में, लेकिन वैक्सीन का विषय एक ऐसा विषय है, मैं सबसे अपील करूंगा वैक्सीन जरूर लगाएं, क्योंकि आप यूरोप में देख लीजिए आज क्या हाल है। जिन लोगों ने वैक्सीन नहीं लगाई थी, डब्ल्यू एच ओ ने कहा है बीस, बी, बी, अरे एक आध पे केसेस होते हैं यार, एक आध केसेस होते हैं, ऐसा थोड़ी है करोड़ों लोगों ने वैक्सीन लगवाई है, करोड़ों लोग।
चलिए ठीक है, चलिए ठीक है, चलिए ठीक है, चलिए ठीक है, ठीक है, बोलिए बोलिए, आप बताइए, बोलिएगा।
हुए हैं लोग जिन्होंने वैक्सीन, यहाँ पर अस्पताल की जरूरत थी, फाइव स्टार होटल बनवा दिया गया नौबस्ता गल्ला मंडी में, जो अस्पताल वैक्सीन की जरूरत थी, लेकिन इतना जो बढ़ा चढ़ा के बताया गया इसकी जरूरत नहीं थी, जितना बढ़ा चढ़ा के मैं पैसा बर्बाद कर दिया।
वैक्सीन की जरूरत नहीं थी, अगर बीमारी होती है तो दवाई की जरूरत नहीं होती।
दवाई की जरूरत होती है, लेकिन उसको केवल अम, अमर।
ठीक है, ठीक है, ठीक है,
चूंकि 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 बात यहाँ कानपुर शहर की हो रही है, आप दिल्ली से आए, जब हमारे कानपुर शहर में कोई आता था तो small arms factory, ordnance factory, मैं ये पूछना चाहता हूं कि आखिर निजीकरण की आवश्यकता क्या पड़ गई? आज पूरे देश में कानपुर जनपद मैनचेस्टर का शहर था, यहाँ small arms factory, ordnance factory, gun factory, इन फैक्ट्रियों के सिंबल हटा के, अशोक किला हटा के, एक मिनट, इन्होंने पूरा देश अंबानी, अडानी और स्मृति ईरानी को सौंप दिया।
ठीक है, ठीक है, ठीक है। लास्ट लास्ट कमेंट लूंगा, ठीक है, जनता से, जनता से लास्ट लास्ट कमेंट रहेगा दस दस सेकंड का, जो जो लोग बोलना चाहते हो यहां से शुरू करता हूं, जो भी बोलना चाहता हूं। हाँ,
मैं ये पूछना चाहता हूँ मतलब प्रवक्ता जी से कि मतलब जो ये महंगाई है, पिछले डेढ़ साल में मैक्सिमम खाने की जितने भी सामान है सबका भाव दोगुना हो गया है।
किनसे? हाँ ठीक है, सबका भाव दुगना हो गया, महंगाई से आप त्रस्त हैं। आप क्या काम करते हैं?
मैं बिजनेसमैन भी हूँ।
ठीक है, बिजनेसमैन है, महंगाई से त्रस्त है। हाँ
मैं किसी पार्टी की तरफ से नहीं आया हूँ, मैं एक युवा हूँ, मैं रोजगार ढूंढ रहा हूँ और रोजगार पाँच साल में कहीं भी हमको नहीं दिखा है। पाँच साल पहले मेरी उम्र नौकरी करने की आई थी, तब से अभी तक का केवल गाड़ी अपने पेट्रोल फूक रहा हूँ, कुछ नहीं, पेट्रोल भी सौ के पार हो चुका है।
ठीक है, तो युवा की भी ये जो बोल रहे हैं हमको सुनना चाहिए। हाँ लास्ट दस सेकंड में करिएगा।
जिस दस सेकंड में ये यहाँ पर जहाँ हम लोग खड़े हैं ये शास्त्री नगर क्षेत्र है। यहाँ पर यहाँ पर स्वामित्व का झगड़ा आकर के भारतीय जनता पार्टी की जब सरकार आई, उसने इस क्षेत्र में अपना विधायक इस शर्त पे बनवाया, उपचुनाव पे लेकर के उसके पहले वाले चुनाव पर जो यहाँ सांसद हो गए, उन्होंने आके इस क्षेत्र की जनता से कहा था कि मुझको यहाँ का विधायक बनाओ, मैं तुमको इन कॉलोनियों का स्वामित्व दूंगा। आज दोबारा चुनाव आ गए और लोग अपने कॉलोनियों को स्वामित्व पाने के लिए दर दर भटक रहे हैं और विधायक और यहाँ के सांसद सुनने को नहीं तैयार हो।
ठीक है, ठीक है, क्योंकि आप युवा हैं, दस सेकंड और लीजिए, जल्दी बताइए।
मैं यहाँ से बीजेपी के प्रवक्ता जी से बोलना चाहता हूँ, मैं यहाँ से लेकर बड़ा चौराहा तक का दस किलोमीटर की रोड है, आप टेम्पो में बैठ के चले जाइए अगर आपका सर ना फूट जाए।
ठीक है, चलिए ठीक है, चलिए ठीक है, आगे बढ़। हाँ
बीजेपी प्रवक्ता जी से केवल इतना पूछना है कि 2022 का जो चुनाव लड़ेंगे, क्योंकि विकास तो इन्होंने किया नहीं है, तो क्या ये फिर राम रहीम के मुद्दे पे चुनाव लड़ेंगे?
ठीक है, राम रहीम के मुद्दे पर, धर्म के मुद्दे पर चुनाव होगा कि जाति के मुद्दे पर? आप ही कहना चाहते हैं।
मैं यहाँ क्षेत्र में उपस्थित जितनी भी जनता, पक्ष विपक्ष जो कुछ बैठा हुआ है, मैं सबसे सिर्फ एक बात कहना चाहता हूँ, संदेश देना चाहता हूँ, जब तक आप जब तक धर्म के नाम पे वोटिंग करते रहेंगे तब तक हमारी पार्टी, उनकी पार्टी, उनकी पार्टी, कभी कोई विकास नहीं हो पाएगा। भाजपा आपको मुसलमानों का डर दिखाएगी, सपा मुसलमानों को उनकी रक्षा का ख्वाब दिखाएगी। आप चाहिए केवल और केवल शिक्षा स्वास्थ्य पे काम करिए।
शिक्षा स्वास्थ्य पे काम करिए। और कोई कुछ कहना चाह रहा हो यहाँ पर? और कोई कुछ कहना चाहता है? आप नाम बताइएगा अपना।
मेरा नाम नुजहत है, मैं लखनऊ से हूँ। और
ठीक है, आप नुजहत जी, आप कानपुर आई, घूमने आई कानपुर, आप आपने हाँ।
मेरा मेला लगा हुआ है यहाँ, एग्जीबिशन में हम आए हैं।
कानपुर में क्या बदलाव आपने महसूस किया है?
कानपुर देखा ही नहीं हमने, वैसे तो यहाँ जब आए हैं तो हमें फिर गंदगी ही दिखी है हमें।
कानपुर में गंदगी दिखी है आपको? ठीक है।
कानपुर में भारतीय जनता पार्टी आने के बाद यहाँ की सड़क व्यवस्था बद से बदतर थी, उसको सही करने का काम किया। आप कानपुर उत्तर दक्षिण में जितने भी तीर्थ स्थल हैं,
कह रहे हैं कि गड्ढे बहुत है कानपुर में।
देखिए गड्ढे थे, उसको भरने का काम किया, कुछ बहुत
का काम कर रहे हैं। और कोई कुछ कहना चाहेगा? ठीक है, हाँ।
सुन लीजिए आप, यहाँ के जितने भी धार्मिक स्थल हैं, सिद्धनाथ, शिवराजपुर, कानपुर देहात तक, परमट, पनकी, यहाँ लोग अपनी गाड़ी नहीं खड़े हो पाते थे, आदमी नहीं खड़े हो पाता था। आज यहाँ की व्यवस्था देख लीजिए, आदमी परिवार के साथ जाता है घंटों।
ठीक है, ठीक है, व्यवस्था है, ठीक है। अब समय जो है,
व्यापारी की हत्या हुई है कल कानपुर में, दिन दहाड़े व्यापारी की हत्या हुई है। इसी कानपुर में संव्यासनी गृहकांड हुआ है। और इनसे मैं भारतीय जनता पार्टी के लोगों ने पूछा कहाँ कानून की व्यवस्था,
कहाँ कानून की व्यवस्था है आपकी?
भैया अगर राजनीति इंजीनियर है तो शिक्षा क्या है, पूछे आम आदमी पार्टी से। राजनीति अगर इंजीनियर बना सकती है तो शिक्षा क्या बनाती है?
ठीक है, राजनीति अगर इंजीनियर बना सकती है तो शिक्षा क्या बनाती है? आखिरी आखिरी जो कमेंट है वो नेताओं से रहेगा, और ये बताने की कोशिश कीजिएगा बड़ा क्लैरिटी के साथ कि अगर आपको वापस लाना है तो जनता के सामने आप पिटारे में अपने क्या खोलना चाहते हैं, आप क्या बताना चाहते हैं कि अगर सरकार दोबारा बनती है तो कानपुर को आप क्या कुछ देना चाह रहे हैं?
हमारे लिए कोई कोई भी प्रदेश, कोई भी जिला वीआईपी नहीं है, हम सभी जगह समान भाव से विकास लेकर के चले हैं। और मैं अपने समाजवादी मित्रों से एक बात कहूँगा कि विश्वास करो तुम योगी पर, वह नवयुग का निर्माता है, ऐसा नेता इस मातृभूमि पर बस एक बार ही आता है।
ठीक है, चलिए चलिए, ठीक है, ठीक है। आप क्या कुछ कहना चाहेंगे यहाँ कानपुर की जनता के लिए, आपके पास क्या कुछ है?
देखिए, कानपुर शहर का जो आज जो है हाल जो है बद से बदतर हो चुका है। गरीब असहाय मजदूर, आप समझिए गरीब असहाय मजदूरों की स्थिति वो है, काम है नहीं उनके पास। और
घर के पीछे से कमेंट मत करिए, थोड़ा सुन लीजिए, थोड़ा सा।
मलिन बस्ती है यहाँ पर, मलिन बस्ती के हाथ जो बद से बदतर हो गया, जो वहाँ पर मोहल्ला क्लिनिक था वो बंद हो चुका है। जो वहाँ पर जो है नगर निगम के जो स्कूल बने थे बच्चों को पढ़ाने के लिए निःशुल्क, वो स्कूलें सब बंद कर दी गई हैं। और समझो गरीब असहाय मजदूरों की मतलब दशा बेदशा कर दिया। भारतीय जनता पार्टी सिर्फ अपने लिए देखती है और अडानी अंबानी के लिए देखती है।
ठीक है, आपकी सरकार आएगी तो आप लोगों के लिए देखेंगे। ठीक है, आपके पास समाजवादी पार्टी के पास कानपुर के लिए क्या कुछ है?
देखिए, पूर्व में समाजवादी पार्टी की सरकार थी, कानपुर महानगर में हमने विकास की गंगा बहाई, चाहे वो आर नगर विधानसभा हो, चाहे वो किदवई नगर, सीसा मऊ, ये आप जिस विधानसभा में बैठे हैं आप सर्वे कर लीजिए। सतीश निगम जी के किदवई कल्याणपुर विधानसभा में सबसे ज़्यादा विकास किया। अमिताभ वाजपेयी जी के विधानसभा में विकास विपक्ष में रहते हुए हो रहा है। इरफान सोलंकी जी विपक्ष में, उसके बाद भी विकास लड़ झगड़ के प्रशासन करा रहे हैं। निश्चित रूप से समाजवादी पार्टी जब सत्ता में आएगी तो जिस तरीके से पूरे uttar pradesh का सर्वांगीण विकास हुआ था, कानपुर महानगर को अपने आज़ादी के बाद से तमाम ऐसी मुस्लिम आबादी और तमाम ऐसी मलिन बस्ती, जो पुराना कानपुर जनरलगंज ऐसी गलियों में जहाँ पे सड़क बन नहीं सकती थी, हमने खच्चर पे मिट्टी और सीमेंट।
लो, लेकिन लोग कहते हैं कि आपने अपने गढ़ का विकास ज्यादा करवाया, इटावा का विकास ज्यादा कराया है, मैनपुरी का विकास ज्यादा कराया है, अब जब आपकी सरकार
ये मोदी मीडिया कह रहा है, ये मोदी मीडिया कह रहा है, ये जनता नहीं कह रही है। आप जाके देखिए पूरे प्रदेश में, पूरे प्रदेश में आप जाके देखिए, मैंने हमने जो भी काम किया, चाहे वो हंड्रेड डायल हो, चाहे पढ़ो बेटी मेरे बड़ो बेटी मेरी बेटी, उसका कल कन्या विद्याधन, लैपटॉप, जो भी विकास, जो भी हमने कार्य किए वो सारे जनता के लिए थे, हर जाति हर धर्म।
हर किसी के लिए, हर किसी के लिए, सर समाज के लिए जो थे आपके काम थे। ठीक है, आपके पास अगर कानपुर में अगर आप आते हैं सत्ता में तो आपके पिटारे में क्या कुछ है कानपुर की जनता के लिए?
पहले तो उस बच्चे ने भी एक क्वेश्चन किया था, उससे उसने अभी क्या कहा था बेटा तुमने?
राजनीति अगर इंजीनियर बनाती है तो शिक्षा क्या बनाती है?
आप देखिए, सब कुछ राजनीति से तय होता है। आपकी शिक्षा राजनीति तय करती है, आपका खाद्यान्नों का रेट राजनीति तय करती है, आपका पेट्रोलियम राजनीति तय करती है, आपकी जमीनों का रेट राजनीति तय करती है, सब कुछ राजनीति से चलता है। ये जो राजनीति को गंदा कर दिया आगे, शिक्षा राजनीति तय कर रही है ना, शिक्षा शिक्षा इंजीनियर बना रही है, शिक्षा इंजीनियर बना रही, वो मैंने बताया।
ठीक है, आपने जवाब दे दिया। ठीक है, आपने जवाब दे दिया। अब ये बताइए, ठीक है, आपने जवाब दे दिया कि राजनीति जो है वो आपके जीवन का जो स्तर है उसको राजनीति तय करती है, ये ठीक बात है। अब आप ये बताइए कानपुर के लिए आपके पास क्या कुछ है पिटारे में?
देखिए, कानपुर के लिए सबसे पहले तो हमने जो बिजली और स्वास्थ्य व्यवस्था, ये जो जितने अस्पताल पड़े हुए हैं, और मैं आपसे कह रहा हूँ, अभी हमारे एक साथी ने कहा कील से लेकर कांटे तक का सारा विकास करेंगे। ये जो मीलें बंद पड़ी हैं, ये वास्तव में अगर कोई चालू करा सकता है तो मैं आज कह रहा हूँ यहाँ सबके सामने, सिर्फ आम आदमी करा, आम आदमी पार्टी करा सकती है, वरना कोई नहीं करा सकता।
ठीक है, चलिए, तो सभी नेताओं का बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद कार्यक्रम में शामिल होने के लिए, और इसी के साथ जनता का भी धन्यवाद कार्यक्रम में शामिल होने के लिए। माहौल गर्म है कार्यक्रम था, ये कानपुर नगर से था, जहां हमने जानने की कोशिश की कि दरअसल समस्याएं क्या है और उनके साथ ही साथ समाधानों पर भी हमने बात की। आप सभी लोगों का, सभी सामान्य जनता का बहुत बहुत स्वागत है। एक बार तालियों के साथ समापन करेंगे, एक बार जोरदार तालियां हो जाए और समापन की ओर बढ़ेंगे। इसी के साथ हमारी जो ये यात्रा है इसी तरह आगे बढ़ती रहेगी और हम अन्य जगहों पर जाकर भी आपके सामने कार्यक्रम पेश करते रहेंगे, जहां पर नेता होंगे और जनता होगी। बाकी देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों को देखने के लिए आप बने रहिएगा News World India के साथ। धन्यवाद। अखिलेश यादव ने अपने संबोधन में जिन्ना शब्द का इस्तेमाल किया।
मुख्यमंत्री तय नहीं है, मौर्य मुख्यमंत्री होगा कि योगी आदित्यनाथ होगा, अभी तो उनकी हत्या ईरानी तय है।
आपने कहा जिन्ना का सहारा वो ले रहे हैं, लेकिन आप अपने संबोधन में फिर जिन्ना का जिक्र क्यों कर रहे हैं?
ये जिन्ना की सोच के साथ ही आगे बढ़ रहे हैं, ये फिर से दंगे की राजनीति वही करना चाहते हैं।
पहला प्रदेश का मुख्यमंत्री बनते ही 45 मुकदमे अपने ऊपर जो लगे थे गंभीर धाराओं में, वो पहले अपने उन्होंने वापस लिए और वो गुंडागर्दी में बात करते हैं।
कानपुर में सड़कों का जो जाल है उसे बिछाया गया, तो ये लोग कहते हैं कि वो जाल दरअसल मकड़ जाल बन चुका है।
माननीय नरेंद्र मोदी जी और ये योगी आदित्यनाथ के जेवर एयरपोर्ट कभी ये बेचेंगे।
प्रवचन पर नहीं वचन पर काम करेंगे कि हम क्या कुछ करने जा रहे हैं जनता के सामने।
तो प्रियंका जी ने जब से कमान संभाला है uttar pradesh में, एक भूचाल सा आ गया है।
राहुल गांधी ने जब संभाली थी तब नहीं आया था।
जो अभी नरेंद्र मोदी जी ने स्किल योजना जो चलाई थी वो पूरी तरह फेल हो गई। वो बहुत अच्छी योजना थी, उस पर चलना चाहिए। होता क्या है, पैसा नहीं डाला जाता है। जब वो पैसा ही नहीं लगाया जाएगा, वो पैसा स्विस बैंक में भेज दिया जाएगा, कोई योजना नहीं चलेगी।
अगर हमने दिल्ली में करके दिखा दिया तो आप विश्वास रखिए हम uttar pradesh में भी कर सकते हैं।
सब काम जब आप ही ने किया है तो जनता ने फिर आपको फेल क्यों किया?